नमस्कार दोस्तों सरीर का अतिरिक्त वजन और पेट की सरवी इतने दबे पाम और फूर्ती के साथ लोगों के सरीर को अपने गिरप्त में ले लेती है कि अधितर लोगों को इसका पता ही नहीं चलता है जब चरवी की परतों से ओत प्रोत उनकी जांगें पुरानी जिंस और पैंट की महुरी के अंदर समाने से इनकार कर दे और कमर का बेल्ट छोटा पढ़ने लगे एवं हालात वेकाब हो जाए तब सर्वी घटाने की कवायद सुरू होती है रोज नए नए नुश्के और उपाई आजमाए जाते हैं मनोबल तोड़ देने वाली आहार योजनाओं का पालन किया जाता है मगर कभी कभी ये सब भी काम नहीं आता है क्योंकि इन में से अधिक्तर पर्यास काफी कठिन और उबाईू होने के साथ साथ मनोबल को तोड़ देने वाले होते हैं लिहाजा अधिकतर लोग जल्दी ही ठक हार कर इन्हें बीच में ही छोड़ देते हैं तो क्यों ना वजन और चर्बी कम करने का कोई आसान सा उपाय अपनाया जाए इसलिए आज के लाइप सेंज देशी नुष्के में हम आपको एक साधारन सा घरेलू उपाय बता रहे हैं जो आपके सरीर की चर्बी घटाने में जादू की तरह काम करेगा यह प्राकर्थिक उपाय बहुत कम समय में आपको अतिरिक्त वसा जलाने में मदद करेगा इस प्राकर्थिक उपाय में सौप का इस्तेमाल किया जाएगा वजन और वशा घटाने के अलावा भी सौप के फाइदे मंद प्रभावों की एक विस्तृत स्रंखला है जैसे कि यह सरीर से विसाक्त पदार्तों को बाहर निकालता है सौप प्राकर्थिक डिटोक्सी फायर के रूप में काम करता है यह सरीर में जल प्रती धारन को कम करता है रत्चाप नियंत्रित करता है यह प्रेट की सूजन अपचन और कबज का निवारन करता है अस्तमा के लक्षनों को कम करता है रत्च सुद्ध करता है दुरश्टी में सुधार करता है, मुहासों को कम करता है और मुहासे होने से रोकता है वजन घटाने और समग्र स्वास्ट बढ़ाने वाला सौप का नुस्खा बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीजें ही चाहिए नमबर एक सौप के बीज दो बड़े समच और नमबर दो सादा पानी एक लिटर इस स्वास्ट वर्धक प्राकरतिक पेई को बनाने के लिए एक लिटर पानी को उबा लें और उसमें दो बड़े समच सौप के बीज डाल दें उसके बाद इस बरतन को ढख दें पूरी तरह ठंडा हो जाने दें बस आपका पेई खपत के लिए तयार है इस पेई का एक ग्लास सुगह नास्ते से पहले पिए और दूसरा ग्लास रात के भोजन से डेड़ घंटे बाद या विस्तर में जाने से पहले पिए पांच दिनों में ही यह समतकारी पे आपको अपने अच्छे परिणाम दिखाना सुडू कर देगा आपको अपने बदन से पहले से ज्यादा सुर्थी और हलकापन महसूस होने लगेगा अपना रात्री का भोजन रात नौब देशे पहले जरूर कर लें और इसके अलावा रोधाना कम से कम आठ घंटे की गहरी नींद लेना भी जरूरी है दोस्तों ये था आज का लाइक चैंज देशी नुष्का आजा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपने दोस्तों में सेर भी करें और अगर वीडियो में आपको कुछ कमी लगे तो इन कमीयों के बारे में हमें कॉमेंट के माध्यम से बताएं ताकि हम इसमें और अधिक सुधार ला सकें दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे हर उप्योगी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से धन्यवाद